नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. तुला राशि वालों, बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है 2 सितंबर 2020 को। बुध देव अपने ही घर कन्या राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि बुध की उच्च राशि है, और यहाँ पर 22 सितंबर तक रहेंगे। अब बुध 16 सितंबर को सूर्य भी सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। तब सूर्य और बुध एक साथ 16 सितंबर से 22 सितंबर तक रहेंगे। अब यहाँ पर दोनों मिलकर बुधादित्य योग भी बनाएंगे। तो तुला राशि वालों, आपके जीवन पर इस बुध का राशि परिवर्तन होने से क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए, बुध जो ग्रहों के राजकुमार ग्रह हैं और बुध ग्रह को ज्योतिष में चूंकि युवराज का दर्जा प्राप्त है, आपकी वाणी, आपका व्यवसाय, आपकी शिक्षा के बारे में भी बताता है। कुंडली में अगर बुध मजबूत स्थिति में हो तो व्यक्ति को तार्किक क्षमता देता है, मधुर वाणी देता है, और बुध कमजोर हो जाए तो आपकी तर्क क्षमता गड़बड़ हो जाती है, स्किन संबंधी परेशानी भी आती है। इसलिए बुध की स्थिति को सुधारने के लिए कुछ उपाय भी करना चाहिए। पर यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आप तुला राशि वालों, बुध का ये परिवर्तन आपके जीवन में क्या प्रभाव लाएगा, देखिए डालने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपके द्वादश भाव में बुध आ रहे हैं। द्वादश भाव यानी हानि का भाव, व्यय का भाव, विदेश का भाव। अब बुध के आने से थोड़ा सा संभल के तो रहना होगा, क्योंकि उलझने बढ़ेगी, निर्णय लेने की क्षमता प्रभावित होगी। और बुध के इन जो रहेंगे करीब 21 दिन, 2 सितंबर से 22 सितंबर तक, तो आपको थोड़ा सा दिमागी रूप से शांत रहने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि इस समय दिमाग में ढेर सारी उथल-पुथल मची रह सकती हैं। वैसे तो धर्म कार्य में अगर आप भाग लेंगे तो फिर आपके लिए थोड़ा सुकून रहेगा। धन की बात करें तो थोड़े खर्चे बढ़ेंगे, मानसिक तनाव बढ़ेगा, इसलिए थोड़े खर्च कम कीजिए। स्वास्थ्य को लेकर भी आपको संभल के रहना होगा, क्योंकि कोई पुरानी बीमारी एक बार फिर से आपको परेशान कर सकती है। जो विद्यार्थी हैं, आपकी एकाग्रता में ये बुध कहीं गड़बड़ ना कर दे, आपका ध्यान भटकाए नहीं, इसलिए ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपके अंदर नकारात्मक चीज़ें भरते हैं, ऐसी चीज़ों से दूर रहें जो नकारात्मक विचार लाते हैं। तो शांत रहें, संयम से काम लें। दूसरी तरफ तुला वालों, चूँकि यहाँ पर थोड़े खर्चे हो रहे हैं, थोड़ी सी तंगी आ सकती है, तो थोड़ा सा ख्याल रखें धन का। वैसे आपको धन बहुत ज़्यादा लाभ नहीं, लेकिन हाँ जैसे आपका नियमित रूप से चलता है चलेगा। थोड़े से सिर्फ मानसिक अशांति से आप बचिए। किसी भी तरह का वाद विवाद मत कीजिए, चाहे कुछ भी हो जाए, संभल के रहना होगा, क्योंकि इस समय उलझन बढ़ाएंगे बुध। निर्णय लेने की क्षमता को प्रभावित कर रहे हैं बुध। तो कुछ ऐसा करें जहां मानसिक सुकून मिले, आपको शांति मिले, आप एकदम से लाइफ में थोड़ा सा मस्ती ढूंढिए। क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए। सबसे पहली बात तो गाय को हरा चारा खिलाएं। जीवन में आ रही तमाम परेशानियों से बचे रहेंगे, सुरक्षित बने रहेंगे। आप चाहें तो ओम बुम बुधाय नमः का जप भी कर सकते हैं, इससे भी बुध के अशुभ प्रभावों में कमी आएगी। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर लाइफ से मैच करें तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।